इस समय पूरे देश में एक गूंज सुनाई दे रही है और वो गूंज है अब की बार 400 पार। जी हां, पिछले 10 सालों से लोकसभा चुनावों में भारी बहुमत हासिल करने वाली बीजेपी इस बार 400 प्लस सीटों का दावा कर रही है। तो वहीं इस सपने को पूरा करने के लिए बीजेपी किसी भी रूप में जो कोर कसर है वह छोड़ती हुई नजर नहीं आ रही है। लेकिन राजस्थान की 25 सीटों की अगर बात की जाए तो इस 25 सीटों को लेकर फलौदी बाजार का जो सट्टा बाजार है उसकी अगर बात की जाए तो वो कहीं ना कहीं कांग्रेस को थोड़ी राहत देता हुआ नजर आ रहा है। जी हां, राजस्थान की 3 से 4 ऐसी सीटें हैं जो फलौदी सट्टा बाजार के अनुसार बीजेपी के हाथ से फिसलती हुई नजर आ रही है। हालांकि अगर देश की अगर बात की जाए तो लोकसभा चुनाव में एक बार फिर से बीजेपी का वर्चस्व नजर आ रहा है, तो वहीं राजस्थान में पिछले 10 सालों से 25 सीटों पर बीजेपी अपना कब्जा जमा रही है। लेकिन इस बार चुनावी समीकरण कुछ ऐसे बने हैं जिससे कहीं ना कहीं बीजेपी की चिंताएं बढ़ती हुई नजर आ रही है। नमस्कार, आप देख रहे हैं the Nagari news की खास पेशकश चुनावी nagari और मैं हूं ललित वर्मा। देखिए, राजस्थान की 3 सीटों की बात करना यहां पर क्यों जरूरी हो जाता है, क्योंकि इस समय यदि फलौदी सट्टा बाजार की बात की जाए तो ये तीनों ही सीटें बीजेपी के हाथ से फिसलती हुई नजर आ रही है, जिसमें सबसे पहली सीट है चूरू सीट। चूरू से पिछले 2 बार के सांसद रहे जो बीजेपी के सांसद थे Rahul kanswa, इस बार उनका टिकट काटा और उनका टिकट काटने की सबसे बड़ी वजह बताई जा रही है राजेंद्र राठौड़, क्योंकि विधानसभा चुनावों में राजेंद्र राठौड़ के समर्थकों ने Rahul kanswa को जयचंद की उपाधि दी थी, जिसके बाद आला कमान भी Rahul kanswa से काफी नाराज था। जैसे ही Rahul kanswa का टिकट कटा, Rahul kanswa सीधे कांग्रेस की गोदी में जाकर बैठ गए और कांग्रेस ने Rahul kanswa को चूरू से अपना प्रत्याशी बनाया है। तो वहीं बीजेपी ने पूरी दुनिया में देश का नाम रोशन करने वाले पैरा ओलंपियन देवेंद्र झाझड़िया को अपना प्रत्याशी बनाया है। ऐसे में पिछले 50 सालों से चूरू की राजनीति में एक बड़ा दबदबा रखने वाला kanswa परिवार इस बार बीजेपी के खिलाफ है और वह कांग्रेस की टिकट से चुनाव लड़ रहे हैं। ऐसे में फलौदी सट्टा बाजार की बात की जाए तो Rahul kanswa Churu seat से काफी आगे बताए जा रहे हैं। दूसरी सीट आ जाती है बाड़मेर की। देखिए, केंद्र में मंत्री कैलाश चौधरी की इस बार साख दांव पर लगी हुई है, क्योंकि Hanuman Beniwal के काफी करीबी उमेदाराम बेनीवाल ने पिछले दिनों आरएलपी छोड़ते हुए कांग्रेस की सदस्यता ली थी, जिसके बाद कांग्रेस ने उमेदाराम बेनीवाल को बाड़मेर से अपना प्रत्याशी बनाया है।
उमेदाराम बेनीवाल तो कैलाश चौधरी की समस्या थे, वहीं दूसरी ओर शिव से विधायक रहे Ravindra Singh Bhati ने अब निर्दलीय के रूप में चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है और उन्होंने इसकी शुरुआत नामांकन का एक सेट जमा कराकर भी कर दी है। तो वहीं जो चार सेट हैं Ravindra Singh Bhati, वह चार अप्रैल को अपने नामांकन के रूप में दाखिल करेंगे। ऐसे में अब बाड़मेर की सीट हॉट सीट की श्रेणी में दूसरे पायदान पर आती है, क्योंकि यहाँ पर अब मुकाबला त्रिकोणीय हो चुका है। उमेदाराम बेनीवाल जो Hanuman Beniwal के समर्थक रहे हैं, आरएलपी में रहे हैं, वो कैलाश चौधरी की समस्याएँ बढ़ा रहे थे। तो वहीं अब Ravindra Singh Bhati की अगर बात की जाए तो Ravindra Singh Bhati जिन्होंने विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी का दामन थामा था, लेकिन बीजेपी ने उनको जब विधायक का टिकट नहीं दिया था तो उन्होंने निर्दलीय के रूप में चुनाव लड़ा और भारी बहुमत से वहाँ से जीत हासिल की थी। ऐसे में लोकसभा चुनाव में बीजेपी की समस्या न सिर्फ उमेदाराम बेनीवाल बढ़ाएँगे, साथ ही Ravindra Singh Bhati भी उनकी समस्याएँ बढ़ा सकते हैं। ऐसे में फलौदी सट्टा बाजार में कैलाश चौधरी थोड़े हल्के नजर आ रहे हैं। अब यहाँ पर हम बात करेंगे तीसरी सीट की, और वो सीट है नागौर की सीट। देखिए 2014 और 2019 के चुनाव में Hanuman Beniwal के लिए बीजेपी ने आरएलपी के साथ गठबंधन करते हुए ये सीट छोड़ी थी और दोनों ही चुनावों में Hanuman Beniwal ने जीत भी हासिल की थी। लेकिन इस बार ज्योति मिर्धा के बीजेपी में शामिल होने के बाद बीजेपी ने ज्योति मिर्धा को वहाँ से अपना उम्मीदवार बनाया है और आरएलपी से गठबंधन भी तोड़ा है, जिसके बाद Hanuman Beniwal ने कांग्रेस से गठबंधन किया है और कांग्रेस ने Hanuman Beniwal के लिए नागौर की सीट छोड़ी है। हालाँकि फलौदी सट्टा बाजार की अगर बात की जाए तो नागौर की सीट पर Hanuman Beniwal थोड़े हल्के नजर आ रहे हैं, लेकिन नागौर की जनता के धरातल की अगर बात की जाए तो यहाँ पर जनता के दिलों में Hanuman Beniwal का एक अलग ही क्रेज है। ऐसे में जाट वोट बैंक के साथ ही राजपूत और ब्राह्मण जो वोट बैंक है, इसको साधना भी Hanuman Beniwal के लिए एक बड़ी चुनौती है। यदि ये इन दोनों वर्गों को साध लेते हैं तो लगातार तीसरी बार Hanuman Beniwal यहाँ से जीत हासिल करते हुए नजर आ सकते हैं। ये तीन ऐसी सीटें हैं जहाँ पर फलौदी सट्टा बाजार बीजेपी को कम आंक रहा है। ऐसे में इन तीनों ही सीटों के बीजेपी के हाथ से छिटकने की संभावनाएँ भी बढ़ गई हैं। जब इन तीन सीटों की बात कर ली तो एक सीट जो पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बेटे की है, उस पर भी यहाँ पर बात कर लेते हैं। जालोर सिरोही से वैभव गहलोत यहाँ पर चुनाव लड़ रहे हैं। हालाँकि फलौदी सट्टा बाजार के अनुसार वैभव गहलोत इस सीट पर काफी हल्के नजर आ रहे हैं, यानी कि उनकी जीत की संभावनाएँ कम नजर आ रही हैं। लेकिन अशोक गहलोत अपने बेटे को जिताने के लिए पुरजोर कोशिश में जुटे हुए हैं, क्योंकि 2019 में गजेंद्र सिंह शेखावत के सामने जोधपुर सीट से वैभव गहलोत ने चुनाव लड़ा था और एक बड़े अंतर से उनको हार का सामना करना पड़ा था। ऐसे में विधानसभा चुनाव में कांग्रेस की हार होना, इसके साथ ही अपने बेटे के लिए अशोक गहलोत का लगातार यहां पर चुनाव प्रचार में डटे रहना, कहीं ना कहीं उनकी साख पर भी ये बात बनी आ रही है कि यदि वैभव गहलोत इस बार लोकसभा का चुनाव नहीं जीतते हैं तो कहीं ना कहीं उनका राजनीतिक करियर जो है वो यहीं रुक जाएगा, उस पर विराम लग जाएगा। ऐसे में इन चार सीटों पर लगातार पूरे देश की नजरें टिकी हुई हैं। चूरू में देवेंद्र झाझड़िया और Rahul kanswa जहां एक दूसरे के सामने खड़े हैं और ये चुनाव काफी रोमांचक है, तो वहीं ज्योति मिर्धा और Hanuman Beniwal का चुनाव भी देखने लायक होगा। इसके साथ ही बाड़मेर की सीट पर त्रिकोणीय मुकाबला इस रोमांच को और भी बढ़ाता हुआ नजर आएगा। आप देखते रहिए the nagari media. मैं हूं ललित वर्मा।